हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका वही हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रही है वो आ रही है UPRVUNL की तरफ से, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की तरफ से। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। तो यहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो के शुरुआत में ही बता दूंगा, ताकि आपका यहाँ पे टाइम वेस्ट ना हो। जो बच्चा अप्लाई कर पाएगा वो वीडियो को कंटिन्यू करिएगा, और जो नहीं अप्लाई कर सकता वो वीडियो को स्किप कर सकता है लाइक करने के बाद, क्योंकि मेरे भाई आपके प्यार और सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है, तो वीडियो को लाइक करना मत भूले। तो यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। तो पहली बात यहाँ पे ये आ जाती है, अगर आप इंडिया में कहीं से बिलोंग करते हैं, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, आराम से पूरे फॉर्म को अच्छे से फिल कर सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पे ये आ जाती है, फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, 2022 वाले नहीं अप्लाई कर सकते। पहले ही आपको बता देता हूँ, अगर कोई मेरा भाई बहन 2022 का है वीडियो को देख रहा है तो वीडियो को स्किप कर सकता है। लाइक जरूर कर देना मेरे भाई। आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जो 8 बजे पोस्ट होगी इसमें आपके लिए वैकेंसी आ रही है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सा डिग्री एलिजिबल रहने वाली है। तो मेरे भाई अगर आपने यहाँ पे ट्वेल्थ किया है साइंस स्ट्रीम से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे बीएससी किया है, बीकॉम किया है, अप्लाई कर सकते हैं। एमएससी कर रखा है, अप्लाई कर सकते हैं, और डिप्लोमा कर रखा है, आप अप्लाई कर सकते हैं। सारी की पोजीशन अलग-अलग रहेगी, ठीक है। ट्वेल्थ वाले यहाँ पे, अ, लैब असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले यहाँ पे, अ, junior engineer के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबका पोजीशन अलग-अलग रहने वाला है, तो आप अपने अकॉर्डिंग अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास में जो घंटी का आइकन है उसको दबा दे, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप है, हमको लिंक्डइन पे फॉलो नहीं किया है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, आप डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके उन ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं और लेटेस्ट जॉब अपडेट पा सकते हैं। अब आप पूछोगे कि ग्रुप्स को ज्वाइन क्यों करना है, तो मैं आपको बता देता हूं कि जो जॉब यूट्यूब से छूट जाती है उसका अपडेट मैं वहां पे डाल देता हूं। सारी जॉब्स का अपडेट देना भी जरूरी है, और अगर आपको बहुत सारी जॉब्स का अपडेट मिलेगा और आप अप्लाई करोगे तो सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो उन ग्रुप्स को जल्दी से ज्वाइन कर लेना, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दूंगा और आपको यहाँ पे नीचे पिन भी कमेंट में कर दूंगा, वहां पे देख के अप्लाई कर सकते हैं। ग्रुप्स को ज्वाइन जरूर कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हम पूरा जानेंगे ए टू जेड कैसे क्या होने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका यहाँ पे रहने वाला है उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की तरफ से यहाँ पे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है। लेटेस्ट जॉब अपडेट है ये, ठीक है। आज ही के दिन यहाँ पे अपडेट हुआ है, तो ऐसे लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड की जाए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप डायरेक्टली अप्लाई कर दो। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा चार्ट दे रखा है, तो इस चार्ट के माध्यम से अपने पूरा देखेंगे कि आपका पोजीशन रहेगा, पद कोड क्या रहने वाला है, जॉब कोड क्या रहेगा, ठीक है। यहाँ पे पूरा आप इसको देख लेना, ठीक है। यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो मैकेनिकल के अंदर वैकेंसी निकल, निकाली गई है, thirty three total number of vacancy है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल के अंदर यहाँ पे निकाली गई है twenty nine total number of vacancy है। इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कंट्रोल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के अंदर वैकेंसी निकाली गई है सोलह है junior engineer का। कंप्यूटर साइंस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, चार है। देखिए कंप्यूटर साइंस की बहुत कम junior engineer की वैकेंसी निकलती है, तो यहाँ पे निकाली गई है, आप जरूर अप्लाई करिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं सहायक लेखाकार के लिए इक्कीस है, रसायन ग्रेड सेकंड के लिए यहाँ पे चौदह है और लैब असिस्टेंट के लिए यहाँ पे सत्रह है। क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा उसके बारे में भी बात करते हैं यहाँ पे। पहले हम बात कर लेते हैं सैलरी का, ठीक है। जो आपका junior engineer का रहने वाला लेवल सेवन के अकॉर्डिंग रहेगा, पैंतालीस हजार रुपये अप्रॉक्स आपका सैलरी रहेगा। सहायक लेखाकार के लिए आपका लेवल फाइव रहेगा, तीस हजार रुपये अप्रॉक्स आपका सैलरी रहेगा। और रसायन ग्रेड सेकंड का आपका लेवल सिक्स रहेगा, आपका लगभग छत्तीस हजार सैंतीस हजार रुपये आपका रहने वाला है। लैब असिस्टेंट का आपका सत्ताईस हजार दो सौ रुपये आपका रहेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे junior engineer ट्रेनिंग का आपका जो पोजीशन रहने वाला है उसमें आपका चाहिए यहाँ पे डिप्लोमा। अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, बी बी टेक वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे, सीधी सी बात है, यहाँ पे मेंशन किया गया है बी बी टेक वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। हाँ, अगर आपने यहाँ पे ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा किया है, उसके बाद आपने उसके बाद आपने डिग्री किया है, बी बी टेक किया है, तब अप्लाई कर सकते हैं डिप्लोमा बेस पे। इस चीज़ का ध्यान में रखें, ठीक है। और बात कर लेते हैं यहाँ पे असिस्टेंट अकाउंटेंट का जो पोस्ट है उसके लिए यहाँ पे अगर आपने बीकॉम कर रखा है किसी भी जगह से तो अप्लाई कर सकते हैं। केमिस्ट ग्रेड सेकंड का जो पोस्ट है उसमें अगर आपने एमएससी केमिस्ट्री में कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट के लिए अगर आपने ट्वेल्थ कर रखा है साइंस स्ट्रीम से, या फिर अगर आपने बीएससी कर रखा है तो अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली अगर आपने बीएससी कर रखा होगा केमिस्ट्री से तो भी डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं एज क्राइटेरिया की। सब में एज क्राइटेरिया मिनिमम अठारह साल है, मैक्सिमम आपका चालीस साल दिया गया है। एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, उसका मैं आपको बता देता हूं। अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एससी एसटी कैटेगरी से, तो आपको पाँच साल का छूट दिया जाएगा। ओबीसी कैटेगरी से आपको तीन साल का छूट दिया जाएगा और यहाँ पे पीडब्ल्यूडी वालों को पंद्रह साल का छूट दिया जाने वाला है। ये सारी चीजें रहने वाली है, ठीक है। यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आवेदन शुल्क क्या रहेगा उसके बारे में। जो आपका आवेदन शुल्क रहने वाला है आप देख सकते हैं यहाँ पे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे आठ सौ छब्बीस रुपये रहेगा, ठीक है। अन्य श्रेणी के लिए यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी में आते हैं उनके लिए एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपये रहने वाला है और दो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनके लिए बारह रुपये यहाँ पे रहने वाला है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये सारी चीजें यहाँ पे दी गई है।
अब बात कर लेते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पे आपका सिलेक्शन होगा, सीबीटी ऑनलाइन होगा आपका, उसके आधार पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो थोड़ा स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं, यहाँ पे चयन प्रक्रिया के बारे में पूरा बता रखा है, आप पूरा अच्छे से इसको रीड आउट कर सकते हैं। मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जेएन की भर्ती है, सहायक लेखाकार की भर्ती है, रसायन ग्रेड सेकंड की भर्ती है और लैब असिस्टेंट की भर्ती है, उनका एग्जाम पैटर्न सेम रहेगा। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, तीन घंटे का उनका एग्जाम होगा, उसमें आपको तैंतीस परसेंट अंक लाने जरूरी है उन बच्चों को जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता है, और एस सी एस टी को यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट अंक लाने जरूरी है। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं पूरा बता रखा है junior इंजीनियर के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेपर होगा, उसके अंदर पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड आएगा। उसके अंदर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं पार्ट फर्स्ट के अंदर यहाँ पे डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, जो कि यहाँ पे आपके डिप्लोमा में जितने भी आपने लाइक यहाँ पे electrical, mechanical, electronics, control and instrumentation और कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से किया है, उसके रिलेवेंट क्वेश्चन होंगे डेढ़ सौ। और पचास क्वेश्चन आपके यहाँ पे देख सकते हैं जनरल हिंदी के आएंगे और यहाँ पे जनरल नॉलेज के यहाँ पे पचास क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, आपको एक क्वेश्चन का एक मार्क्स मिलेगा और अगर आपका एक क्वेश्चन गलत हो जाता है तो आपको वन बाई फोर मार्क्स काटा जाएगा। मतलब कि अगर आपके चार क्वेश्चन गलत होते हैं और एक क्वेश्चन सही होता है तो आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे। बात कर लेते हैं यहाँ पे एग्जाम पैटर्न असिस्टेंट अकाउंटेंट के बारे में। तो इसमें आप देख सकते हैं पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड होगा, जिसमें भी डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे पार्ट फर्स्ट में और पार्ट सेकंड के अंदर आप स्क्रीन देख सकते हैं पचास क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, यह पूरा पैटर्न दे रखा है। केमिस्ट ग्रेड सेकंड के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे पार्ट फर्स्ट के अंदर, जिसमें एमएससी केमिस्ट्री से रिलेवेंट क्वेश्चन होंगे, और पार्ट सेकंड के अंदर वही जनरल हिंदी आएगा और जनरल नॉलेज आएगा। ये सारी चीजें दे रखी है। और लैब असिस्टेंट के लिए यहाँ पे देख सकते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, सिलेबस आपका यहाँ पे ट्वेल्थ के अकॉर्डिंग होगा, केमिस्ट्री के डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे और पार्ट सेकंड के अंदर आपके पचास क्वेश्चन वही होंगे, जनरल हिंदी, इंग्लिश और यहाँ पे जनरल मैथ्स, ये सारे सब कुछ आने वाले हैं। ठीक है, सारे सब कुछ आपका दे रखा है पूरा, आपको नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड करा दूंगा, वहां पे क्लिक करके अच्छे से रीड आउट आप इसको कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये सब कुछ दे रखा है। तो, तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट डेट की मैं आपको बता देता हूँ कि इंपॉर्टेंट डेट क्या रहने वाला है। तो यहाँ पे इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं अट्ठाईस जनवरी से इसका स्टार्ट होने वाला लास्ट डेट यहाँ पे देख सकते हैं सत्ताईस फरवरी इसका लास्ट डेट रहने वाला है। और ऑनलाइन इसका शुल्क जमा कराने का लास्ट डेट इसका रहेगा ट्वेंटी नाइन फरवरी का इसका रहने वाला है। तो उससे पहले पहले आपको शुल्क जमा करा देना है, सत्ताईस फरवरी इसका लास्ट डेट रहेगा, उससे पहले पहले आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है। अगर आपको कुछ को कुछ प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ठीक है, आपका वही आपका इंस्टेंट रिप्लाई कर देगा। नोटिफिकेशन का लिंक, अप्लाई लिंक, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां पे क्लिक करके ज्वाइन भी कर सकते हैं। ठीक है, तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप डायरेक्टली वहां पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।